मद्यप्रदेश में जल्दी ही उप्चुनाव होने हैं ऐसे में सभी पार्टिय चुनाव की तैयारियों में लगी हुएं सबसे बड़ी चुनावती जो तरा दित्त सिंध्या के सामने हैं सिंध्या कॉंग्रेस छोड बीजेपी में शामिल हो गये थे 22 विधायकों के साथ जिस वज़े से दिपदेश में कमलात की सरकार यानि की कॉंग्रेस की सरकार गिर गई और एक बार फिर से दिपदेश में बीजेपी की सरकार यानि की शिवराज की सरकार सत्ता मी वाप सी किये एसन बता दें आपको कि पहली बार बीजेपी कार्यालाय मुखरजी भवन पहुचे राजुसभा सांसत जोतराजी तसंधिया एक गंटे बीस मिनट रुके इस दोरान उन्होंने मेडिया से उप्चुनाओ में बीजेपी से जादा सीते जीतने वाले कॉंग्रिस नेताओं के बयान पर कहा है कि कॉंग्रिस को अपने भविश्य पर ध्यान देने की जरुरत है भविश्वानी करने से जादा अपनी खोई हुई जमीन तलाशने का काम करें तो बहतर होगा हम लोग उप्चुनाओ से पहले जनता के लिए कई विकास कारे लेकर आए हैं कमनलाथ ग्वालियर आ रही है आएं वैसे कौन सा मेगा शो करेंगे ये वे ही जाने क्योंकि उनका 15 महीने का सरकार वाला शो जनता देख चुकी है एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि अंगनबाडी में बच्चों को अंडे माटे जाने का मामला प्रदेश सरकार का है शिवरा सिंग चौहान मुख्य मंत्री और इमर्ती देवी विभाग के मंत्री हैं तो वे लोग अपने इस्तर पर फैसल लेंगे मैं इस मामले में कुछ नहीं कह सकता सांसग सिंधिया ने मुखरजी भवन पहुच कर सबसे पहले शामा प्रसाद मुखरजी के पेतिमा पर माला रपन किया इस दोरान वर्ष नेता वेद प्रकाश शर्मा ने उन्हें एकात मुमाना वाद की पुस्तव घेट कि सिंधिया ने यहां पार्टी के नेता वाकारे करताओं से मुलाकात की मुलाकात के वक्त जिन लोगों के मास्क हटे हुए थे सिंधिया ने उन्हें मास्क पहनवाए इसके बाद सिंध्य ने मुखरजी भवन में संभागिय संगठन मंत्री आसुतोष तीवारी से करीब 40 मिनट तक बंद कमने में चर्चा की सुत्रों के अनुसार ये चर्चा आने वाले उप्चिनाव और संगठनात्मक नियुक्तियों को लेकर ले इस मौके पर उनके साथ हुर्जा मंत्री प्रदुमन सिंग तोमर, शहर अध्यक्ष कमल माखी जानी, ग्रामीड अध्यक्ष कौशल शर्मा, पूर्व महापौर, समीक्षा गुपता, सुरेंदर शर्मा, रामर वरण सिंग, जै सिंग कुश्वाह आदी मौजूद रहे बाद में उन्होंने जै विलास पैलिस में मंदल अध्यक्षों से फीड़बैक लिया जानकारी सूत्रे वं सूत्र श्रोज से प्राप्त है जानकारी पर आपकी क्या राया है? कमेंट बॉक्स में कमेंट कर जरूर बताए बाद में जानकारी के लिए बने लिए मरताग इस्पियर नाइन न्यूस रूम से शृतिक रेपोर्ट